Hello friends, मैं हूं Manish Verma और आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Learn Of Techno पर। डियर फ्रेंड, हमारी सीरीज है ये ऑनलाइन MCQ की, वो कंटिन्यू चल रही है, जिसमें आपको वन लाइनर भी देखने के लिए मिलते हैं। जितने भी क्वेश्चन रहते हैं वो सारे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करना ना भूलें। चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हाई कार्बन स्टील का उपयोग क्या बनाने में किया जाता है? तो हाई कार्बन स्टील का यूज है वो ज़्यादातर हम कहाँ पर करते हैं? कटिंग टूल वगैरह बनाने के लिए हाई कार्बन स्टील या हाई स्पीड स्टील का यूज है वो फीटर सेक्शन में किया जाता है। तो हाई कार्बन स्टील का यूज है वो chisel, tape, file, hammer, gauge तथा मोल्डिंग डाइयाँ आदि बनाने में किया जाता है। यानी कि ज़्यादातर यूज है वो हाई कार्बन स्टील का फीटर सेक्शन में किया जाता है। नेक्स्ट है अलोइंग एलिमेंट, यानी कि अलोइंग एलिमेंट क्या चीज़ होती है? तो अलोइंग एलिमेंट क्या है? तो कार्बन स्टील में गुणों का अधिक विकास करने के लिए कार्बन के अतिरिक्त कुछ अन्य तत्व भी मिलाए जाते हैं, जिन्हें अलोइंग कहते हैं। ठीक है, यानी कि अलोइंग एलिमेंट क्या होते हैं? तो दो या दो से अधिक मेटल को, अधिक धातु को आपस में मिलाकर कुछ अपने अकॉर्डिंग या फिर कोई स्पेसिफिक उसमें प्रॉपर्टी प्राप्त करने के लिए जो मेटल बनाई जाती है वो अलोइंग एलिमेंट कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, इसमें दिया है हाई स्पीड स्टील का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो हाई स्पीड स्टील का यूज हम क्यों करते हैं? तो अधिक स्पीड पर कटाई करने के लिए हाई स्पीड स्टील का यूज है वो किया जाता है। ज़्यादातर हाई कार्बन स्टील का यूज हम करते हैं। नेक्स्ट है वेनेडियम स्टील का उपयोग क्या बनाने के लिए किया जाता है? तो वेनेडियम स्टील, वेनेडियम स्टील के स्पेनर वगैरह हैं वो सबसे ज़्यादा बनाए जाते हैं। तो वेनेडियम स्टील का यूज है वो वर्नियर कैलिपर, स्क्रूजेक, फोर्जिंग द्वारा स्पेनर आदि बनाने में। यानी कि मेन काम क्या होता है, स्पेनर बनाने के लिए जो यूज करते हैं वो वेनेडियम स्टील का यूज है वो किया जाता है। सबसे ज़्यादा स्पेनर वेनेडियम स्टील के बनाए जाते हैं। नेक्स्ट है निकिल तत्व का स्टील पर क्या प्रभाव पड़ता है? यानी कि निकिल को स्टील में बनाकर निकिल क्रोमियम स्टील या निकिल स्टील बनाते हैं, तो निकिल क्यों मिलाया जाता है, इससे स्टील में क्या होता है? तो स्टील की हार्डनेस, स्ट्रेंथ, टफनेस और स्टील में कोरोजन रेजिस्टेंस बनता है, यानी कि जंग रोधी बनता है। स्टील है वो जंग रोधी बनता है, उसमें हार्डनेस आती है, कठोरता, स्ट्रेंथ सामर्थ्य आती है और टफनेस यानी कि उसमें लचीलापन आता है। यानी कि कोई भी उसमें टफनेस का मतलब होता है कि जैसे चिमड़ापन, चिमड़ हो जाता है। ठीक है, यानी कि मोड़ने मरोड़ने पर भी जल्दी से ना टूटे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीतल में कॉपर और जिंक किस अनुपात में मिलाया जाता है? ठीक है, यहाँ पर किसकी बात की गई है? तो यहाँ पर पीतल की बात की गई है, जिसमें क्या है, कॉपर और जिंक मिलाया जाता है, तांबा और जिंक मिलाया जाता है। तो किस रेशियो में मिलाया जाता है? तो कॉपर होता है वो साठ परसेंट और जिंक होता है वो चालीस परसेंट, यानी कि तीन अनुपात दो के रेशियो में मिलाया जाता है। तीन अनुपात दो कैसे निकला? तो साठ अनुपात चालीस था, इनको जीरो से जीरो काट दिया, दो तीन छः और दो दो चार, यानी कि तीन अनुपात दो के रेशियो में कॉपर और जिंक को मिलाया जाता है। ठीक है, तो ये बात की गई है ब्रास की, पीतल की। एक होता है ब्रॉन्ज, जिसमें क्या मिलाया जाता है, कॉपर और टिन मिलाया जाता है। ठीक है, ब्रास में क्या होता है कि कॉपर और जिंक होता है और ब्रॉन्ज में क्या होता है, कॉपर और टिन मिलाया जाता है। एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, very very most important question है। नेक्स्ट है, ब्रॉन्ज कॉपर में किस धातु को मिलाने से बनता है? ये आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ब्रॉन्ज है वो कॉपर में क्या मिलाने से बनता है? तो टिल मिलाने से बनता है। ब्रॉन्ज है वो किस प्रकार की धातु है? तो बेटल है, भंगुर धातु होती है। ठीक है, और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है इसमें, गन मेटल में कॉपर, टिन तथा जिंक है वो किस अनुपात में मिलाया जाता है? यानी कि गन मेटल की मेटल प्रॉपर्टी पूछी जाती है कि इसमें क्या प्रॉपर्टी होती है, यानी कि इसके क्या गुण होते हैं और ये किस किस का एलोय होता है। गन मेटल है ये किस किस का एलोय होता है। तो कॉपर, टिन एंड जिंक को अगर तीनों को मिला देंगे तो हमारा गन मेटल मिलेगा। अगर कॉपर और टिन को मिलाएंगे तो ब्रॉन्ज बनेगा और कॉपर और जिंक को मिलाएंगे तो ब्रास बनेगा। ठीक है, तो यहाँ पर पूछा गया है गन मेटल में कॉपर, टिन और जिंक है वो कितनी प्रतिशत में होता है, कितने परसेंटेज में होता है। तो अस्सी परसेंट कॉपर होता है, दस परसेंट टिन होता है और दो परसेंट जिंक होता है। कितना? अट्ठासी परसेंट है वो कॉपर होता है, दस परसेंट है वो टिन होता है और दो परसेंट यहाँ पर जिंक होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, गन मेटल का प्रयोग क्या बनाने में किया जाता है? गन मेटल का यूज है वो किस लिए करते हैं, क्या बनाते हैं इसे? तो बुश बीरिंग बनाने के लिए गन मेटल का यूज किया जाता है। पुराना समय में बंदूक की नाली वगैरह, गन वगैरह बनाने के काम में लिया जाता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, प्रकृति में लोहा स्वतंत्र रूप से क्यों नहीं मिलता? यानी कि जो हम जो प्रकृति से हमें लोहा जो प्राप्त होता है खदानों से ऐसे के रूप में, तो वो शुद्ध क्यों नहीं होता?
वो अलग अलग यौगिक है, वो मिलकर बना हुआ होता है, उसमें और भी अशुद्धियाँ होती है, कुछ यौगिक उसमें होते हैं, तो वो शुद्ध क्यों नहीं होता? तो क्योंकि यह विभिन्न प्रकार की अशुद्धियों के साथ मिला हुआ यौगिक होता है। यानी कि अलग अलग इसमें कुछ अशुद्धियाँ भी मिली होती है, जिनको बाद में हम क्या करते हैं कि उस पर ऑपरेशन करके, उसमें हीट ट्रीटमेंट करके उसको क्या किया जाता है, अलग किया जाता है, जिसका क्या होता है, सांद्रण मेथड होता है, पृथक्करण मेथड होता है, क्षार मेथड होता है। तो ये अलग अलग मेथड होते हैं जिनके द्वारा क्या है, उसको अशुद्धियों को अलग किया जाता है। उसके बाद में ही उस मेटल को पिघला कर भट्टी वगैरह में ही ट्रीटमेंट करके काम में लिया जाता है। वेल्डिंग करने वाले कारीगर को किस नाम से जाना जाता है? तो वेल्डिंग करने वाले कारीगर को वेल्डर के नाम से जाना जाता है। जैसे फिटिंग का काम करता है उसको फिटर कहते हैं, इलेक्ट्रीशियन का काम करते हैं उसको इलेक्ट्रिक कहते हैं, वेल्डिंग का काम करते हैं उसे वेल्डर कहते हैं, लेथ मशीन पर टर्नर टर्निंग का काम करते हैं उसे टर्नर कहते हैं, ग्राइंडिंग का काम करता है उसे ग्राइंडर कहते हैं। ठीक है, तो ये अलग अलग नाम से कारीगर को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि धातु के टुकड़ों को कौन सी विधियों द्वारा जोड़ा जाता है? तो धातु के टुकड़े जो मेटल के जो टुकड़े होते हैं उनको कौन सी विधियों के द्वारा जोड़ा जाता है? तो प्रेशर वेल्डिंग के द्वारा और फ्यूजन वेल्डिंग के द्वारा। प्रेशर वेल्डिंग में तो क्या होता है कि दो पार्टों को गर्म करते हैं, उसके बाद उन पर फोर्स डाल के उनको चिपकाया जाता है। फ्यूजन वेल्डिंग में ठंडे दो पार्टों को तीसरे मेटल के द्वारा, फिलर मेटल के द्वारा उसको किनारों को पिघला के और उसको जोड़ा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि वेल्डिंग को कितने भागों में बांटा गया है? तो दो भागों में, कौन सी? प्रेशर वेल्डिंग और फ्यूजन वेल्डिंग। दो प्रकार की वेल्डिंग में डिवाइड किया जाता है, प्रेशर वेल्डिंग और फ्यूजन वेल्डिंग। फ्यूजन वेल्डिंग में आती है आर्क वेल्डिंग। तो क्या है, आर्क वेल्डिंग के लिए कितनी मशीनें प्रयोग में लाई जाती है? आर्क वेल्डिंग के टाइम में, यानी कि आर्क वेल्डिंग है वो कितनी मशीनों से हम कर सकते हैं? तो तीन मशीनें प्रयोग में लाई जाती है, वेल्डिंग ट्रांसफार्मर, मोटर जनरेटर और वेल्डिंग रेक्टिफायर। कौन सी कौन सी तीन मशीनें प्रयोग में लाई जाती है? वेल्डिंग ट्रांसफार्मर, मोटर जनरेटर और वेल्डिंग रेक्टिफायर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, पेट्रोल डीजल से कौन सी वेल्डिंग मशीन को चलाया जाता है? तो पेट्रोल और डीजल से तो मोटर जनरेटर को ही चलाया जाता है। ठीक है, तो मोटर जनरेटर यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। एसी या डीसी को किसके द्वारा उत्पन्न किया जा सकता है? एसी या फिर डीसी को किसके द्वारा उत्पन्न किया जाता है? तो पोलारिटी के द्वारा उत्पन्न किया जाता है, यानी कि एसी करंट है या अल्टरनेट है या डायरेक्ट है तो ये पोलारिटी होती है। ठीक है, ये भी क्या होती है, रिवर्स पोलारिटी होती है, एक फॉरवर्ड पोलारिटी होती है, उसके अलग अलग डिपेंड करता है। तो ये हम सब थ्योरेटिकल में क्लियर करते हैं।
नेक्स्ट है, वेल्डिंग जॉइंट कौन कौन से होते हैं? वेल्डिंग जॉइंट है वो कौन से कौन से होते हैं? बट जॉइंट होता है, lap joint, T joint, strap joint, edge joint, corner joint और प्लग जॉइंट आदि होते हैं। ठीक है, वेल्डिंग जॉइंट के बारे में भी आपको नॉलेज होना चाहिए। वेल्डिंग से आपके दो से तीन क्वेश्चन है वो हर बार एग्जाम में बनते ही बनते हैं। वेल्डिंग वाला लेसन और लेथ मशीन वाला भी मोस्ट इम्पोर्टेंट चैप्टर आपके लिए हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, दो धातुओं को वेल्डिंग द्वारा जोड़ने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? दो धातुओं को वेल्डिंग के द्वारा जोड़ने के लिए तो हम इलेक्ट्रोड का यूज करते हैं। किसका? इलेक्ट्रोड का प्रयोग है वो किया जाता है वेल्डिंग के द्वारा दो धातुओं को जोड़ने के लिए, यानी कि फिलर मेटल के रूप में वहाँ पर इलेक्ट्रोड का यूज हम करते हैं। नेक्स्ट है, फ्यूजन एक प्रकार की कौन सी विधि है? तो फ्यूजन मेथड पूछा गया, फ्यूजन मेथड है ये कौन सा मेथड है? तो फटाफट से कमेंट कीजिए इसका आंसर। फ्यूजन किस प्रकार का मेथड है, कौन सी विधि है? फ्यूजन वेल्डिंग और जो फ्यूजन होती है, एक वेल्डिंग होती है और एक होती है आपकी प्रेशर वेल्डिंग। ठीक है, दो प्रकार की वेल्डिंग होती है। तो फ्यूजन एक प्रकार की कौन सी विधि है? तो इसमें क्या होता है कि मेटल को हम पिघलाते हैं, पिघलाने के बाद में दोनों मेटल को जोड़ा जाता है। तो ये किसकी विधि होती है? तो यहाँ पर दिया हुआ है ये वेल्डिंग का मेथड होता है, जिसमें क्या होती है, दो फिलर मेटल होता है एक और दो जो पार्ट होते हैं उन्हें जोड़ने वाले होते हैं, तो उनके किनारों को तीनों को पिघलाकर वहाँ पर फ्यूज किया जाता है और उसके बाद में वो पार्ट जब ठंडे होते हैं तो आपस में चिपक जाते हैं। ठीक है, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर कीजिएगा। Wish you all the best. जय हिंद, जय भारत।